गाउं में भटक रही लहूलुहान गाई की सूचना ग्राम प्रधान को प्राप्थ होते ही ततकाल प्रधान हिमलता पटेल ने बुलाई पशु अस्पताल बहुआ से डाकटरों की टीम कराया इलाज ग्लोप बहुआ के सुचना ग्राम प्रधान हिमलता पटेल को दी प्रधान ने मामले को संग्यान में लेते हुए ततकाल सरकारी पशु अस्पताल बहुआ में फोन किया और चिकित्स को की टीम बुलवा कर इलाज कराया गाय के एक पेर में बलेट वाले तार से कटे का बहुत बड़ा जानलिवा घाव था जिससे खून लगातार निकल रहा था और वह बहुत कमजोर हो चुकी थी सही से चल भी नहीं पा रही थी प्रधान व गुलाबी गैंग लोग तांत्रिक की अध्यक्ष हिमलता पतेल ने जन्मानस से अपील की कि वह बलेट वाले तारों को अपने खेतों में लगाने से जितना हो सके बचे क्योंकि इस तार से इंसानों वह जानवरों को खत्रा हो रहा है आए दिन घटनाए हो रही है अब इलाज के उपरांध गाय को आराम मिली है इस दोरान डॉक्टर ए आई टेक्नीशिन सौरब सिंख, रामु कुमार वा गाउं के लोग जिसमें गोपी पतेल, देशराज्व, मंगल कुश्वाहा, उमा कांथ, मिर्ची देवी, रानियाधी ग्रामीन उपस्थित रहे रिपोर्ट राधिश्याम गुपता उत्तर प्रदेश हेट एवीपी भारत म्यूस चैनल अज मेरे गाउं सुजानपुर में एक गाय भटकती हुई आ गई है, जो बहुत ही चोट की खाई हुई है, उसके पैर में चोट लगी है, काफी दिनों की चोट है, उसके पैर में कीड़े भी पढ़ चुके हैं, और जब मुझे पता चला लोगों ने बताया, मैंने तुरं गाज इलाज हुआ, सारे सफाई करके और मलाहम पट्टी कराई गई, जब तक ये गाज स्वस्त नहीं हो जाती, तब तक यहीं हमारे पास रहेगी, मैं इसकी देखभाल करूंगी, और मैं सभी लोगों से, सभी जन्मानत से अपील करती हूँ, कि क्रपे तार ना लगाए ज मैं हेमलता पटेल गुलारी गें, लोगतां तरिक की अध्येच, प्रधान सजाने